Money Plant का पौधा बहुत ही आसानी से ग्रो किया जाने वाला पौधा है और हमारे इंडिया में हर एक घर में ये पौधा पाया जाता है। पर इतना ज़्यादा पॉपुलर होने के बावजूद भी इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स लोगों को आती हैं और उसमें से तीन जो मेजर प्रॉब्लम्स हैं कि हम इसको कटिंग से कैसे लगाएं, बड़े पत्ते कैसे पाएँ और कौन सा फर्टिलाइज़र जो इसको हर एक बार हम दे सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। ये दोस्तों जो मेरा पौधा आप देख सकते हो ये मैंने कुछ एक साल पहले कटिंग से ग्रो किया था और आप देख सकते हो अभी इसने पूरी तरह से एक एडल्ट प्लांट की शेप ले ली है। इसी तरह से कैसे आप भी अपने पौधे को सिर्फ एक साल में या छोटा पौधा है सिर्फ एक महीने में बहुत अच्छा घना कर सकते हो, इस वीडियो में आपको स्टेप वाइज पता चलेगा। पहले हम दोस्तों बात करते हैं जब भी हम कटिंग को लगाते हैं वो कैसे लगाई जाती है और इतना ज़्यादा बुशी प्लांट लेने के लिए कितनी कटिंग्स लगानी चाहिए। जैसे आप देख सकते हो ये एक मदर प्लांट है जो मैंने आपको पहले दिखाया है और इससे हम दो चार कटिंग्स ले लेंगे जो हम एक और पॉट में लगाएंगे। उसके लगाने के लिए मैं यहाँ पे आपको एक सुझाव देना चाहूँगा, बड़ी ज़्यादा लंबी कटिंग्स ना लें और छोटी कटिंग्स लें। या और जब भी कटिंग्स लें याद रखें उसमें दो या तीन पेयर ऑफ लीव्स ज़रूर हों, क्योंकि उसके साथ जो पौधा है वो अच्छे से ग्रो करने में सहायक रहता है। आप देख सकते हो इसके साथ मेरे दो फ़ायदे हो रहे हैं, एक तो इसके साथ मेरे नए प्लांट्स बन जाएंगे और दूसरा जो मेरा पौधा है जिसकी मैंने थोड़ी सी प्रूनिंग कर दी है और उसमें और ज़्यादा शूट्स आने लगेंगी। नीचे से एक स्टेम अगर आपने एक पत्ता निकाल दिया है तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि उसके साथ फंगस के चांसेस कम हो जाते हैं और रूटिंग प्रोसेस वहाँ से शुरू हो जाती है। ऐसे ही हम सभी लगा देंगे और सभी लगाने के बाद जो आपका पॉट है बहुत अच्छे से फुल साइज़ में लगना शुरू हो जाएगा। आपको ऐसे लगेगा कि आपने नर्सरी से ही ये प्लांट लिया है, पर ये यहाँ ही ख़त्म नहीं होता। हम इसकी अपडेट भी देखेंगे कितनी ज़्यादा इसमें रूट्स आई हैं और कितनी ज़्यादा टाइम इसको रूट्स आने के लिए लगा है। इसको हम अच्छे से लगा देंगे। लगाने के लिए अगर आप एलोवेरा जेल यूज़ करना चाहते हो, क्योंकि वो रूटिंग हार्मोन जैसे एक्ट करती है, काफ़ी सारे उसमें ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो फंगस को पौधे के करीब नहीं आने देती, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। अभी हमने कटिंग्स लगा डाली हैं और इसके ऊपर हम पानी का स्प्रे कर देंगे और उसको जो कटिंग वाले मदर प्लांट को भी पानी दे देंगे। इसको आपने कम से कम 25 दिनों के लिए शेडी एरिया में रखना है। शेडी एरिया में रखने के बाद आपका पौधा है धीरे धीरे से रूटिंग स्टार्ट कर देगा। हफ्ते बाद जब इसकी रूट्स शुरू हो जाएंगी उसके बाद आप देखेंगे कि इसका जो पौधा है ग्रीन पत्ते, नए पत्ते निकालेगा, जहाँ से आपको पता चल जाएगा कटिंग सक्सेसफुल हो रही है। अभी करीब 25 दिन बाद मैं आपको वही जो कटिंग्स अभी मैंने लगा के दिखाई हैं उसका अपडेट दिखाने वाला हूँ। आप देख सकते हो यही पॉट था, यही कटिंग्स थी और इनमें बहुत अच्छे से लंबी लंबी रूट्स बनना शुरू हो गई हैं। इससे दोस्तों आप अंदाज़ा लगा सकते हैं मनी प्लांट्स की कटिंग के लिए कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है, सिवाय एक पौधा होना चाहिए जिसकी आप छोटे से छोटी कटिंग लें और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसको मिट्टी में भी लगा सकते हैं, पानी में भी लगा सकते हैं। मेरे हिसाब से अगर आप पॉट में लगाना चाहें तो डायरेक्ट मिट्टी में लगाना बहुत ज़्यादा बेहतर रहता है, उसके साथ जो पौधा है वहाँ से ही ग्रोथ पकड़ लेता है। आपको मैं यहाँ से एक कटिंग की जो रूट्स हैं वो भी दिखा देता हूँ कितनी लंबी लंबी आई हैं।
और इसके अलावा अगर आप कोई और वैरायटी की Money Plant लगाना चाहते हो उसका भी सिमिलरली आप प्रोपेगेशन कर सकते हैं। कटिंग लगाने के लिए जो मेन सीज़न होता है वो है बारिश का महीना या फिर फरवरी के बाद जब Money Plant के लिए फेवरेबल टेम्परेचर आना शुरू होता है तब आप इसकी प्रूनिंग करके जो लेफ्ट ओवर ब्रांचेज हैं उनसे एक इंडिविजुअल एक बुशी प्लांट बना सकते हैं। और अभी हम दोस्तों बात करेंगे आप कैसे इसे बड़े पत्ते ले सकते हैं। बड़े पत्ते लेने के लिए आपको हज़ारों फर्टिलाइज़र यूट्यूब पे मिल जाएंगे जो कि काफ़ी हद तक कामयाब भी होते हैं, पर उसके अलावा एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है जो Money Plant में बहुत ज़्यादा काम आती है, वो है मॉस्टिक। अभी काफ़ी लोगों के पास मॉस्टिक नहीं होती है, जैसे मेरे पास भी नहीं थी, और उसको हम घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आपको ये जो थैली दिख रही है ये एक जूट बैग है जो आपको बारदाना स्टोर पर मिल जाएगा और बहुत ही आसानी से आप इससे मॉस्टिक बना सकते हैं। आप देख सकते हो, जितना आप देख सकते हो मैंने एक छोटा सा इसका पीस काट लिया है और जिससे हम मॉस्टिक बनाएंगे। जो ये जूट बैग है इसको नॉर्मल पानी से मॉइस्ट कर लेंगे क्योंकि इसमें मॉइस्चर भी रहना बहुत ज़रूरी है। उसका कारण है जो हमारे पास Money Plant की जड़ें होती हैं उनको मॉइस्चर बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। पूरी डिटेल में आपको आगे जाके समझ में आएगा। आप पहले अपना जूट बैग का एक छोटा सा पीस लीजिए और इसको बढ़िया तरीके से गीला कर लीजिए जिसके साथ अच्छे तरीके से उसमें मॉइस्चर रहे। और और आपने एक स्टिक लेनी है, जो आप कोई भी बैम्बू स्टिक ले सकते हैं या फिर कोई भी आपको लकड़ी की कोई भी स्टिक मिले, उसके ऊपर आपने जूट बैग को रोल करते जाना है। टाइटली रोल करना बहुत ही ज़रूरी है। और उसके बाद आपने क्या करना है, उसको हर एक एंड से बांध देना है, जिसके साथ जब हम इसको लगाएंगे ये दोबारा से जूट बैग खुल ना जाए। इसके अलावा इसको बढ़िया तरीके से आपने बांध देना है, जिसके साथ क्या होगा ये दोबारा से खुलेगी नहीं और आपका जो मॉस स्टिक है वो बहुत सालों के लिए चलेगी। इससे ज़्यादा भी आप इसको बांध सकते हैं। और इसके साथ हमारी जो मॉस स्टिक है, देसी मॉस स्टिक है जूट बैग की, वो तैयार हो गई है। और इसके नीचे मैं आपको सुझाव देना चाहूँगा एक बार अच्छे से धागा लगा लें क्योंकि ये खुल जाती हैं, क्योंकि हमने यहाँ से कट लगाया था। ऐसे दोस्तों इसको आप कोई भी पॉट में लगा दीजिए। इसके साथ धीरे धीरे से क्या होगा, मनी प्लांट्स की जड़ें इसके बीच में जाती रहेंगी और इसके साथ ऊपर को जाएंगी और आपका पौधा बहुत ज़्यादा घना हो जाएगा, बहुत बड़े बड़े पत्ते निकालेगा। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। और हमारा तीसरा पॉइंट है कि हम कैसे इसकी केयर कर सकते हैं। अगर आपके पौधे में कोई भी प्रॉब्लम आती है उसके लिए एक आपका बहुत अच्छा सोल्यूशन है N P K eighteen eighteen eighteen. ये एक केमिकल फर्टिलाइज़र है जो आपको कोई भी शॉप पे मिल जाएगा और ये सेवेंटी टू वन फिफ्टी रुपीज़ के बीच में वेरी करता है, क्योंकि ऑनलाइन ऑफलाइन बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है प्राइस का। आपने यूज़ कैसे करना है, आप कह सकते हैं कि पच्चीस दिन का गैप लेके आपने दो ग्राम एक लीटर पानी में एन पी के लेनी है और उसको मिक्स करके अपने हर एक पौधे की फॉलिज पे स्प्रे करनी है। फॉलिज पे स्प्रे करने के साथ क्या होगा, जो भी इसमें न्यूट्रिशन वैल्यू होगी पत्तों के थ्रू हमारे पौधे को जाएगा और पत्तों में कोई भी चीज़ की कमी होगी, डेफिशिएंसी होगी, चाहे कैल्शियम की, चाहे किसी नाइट्रोजन की, फास्फोरस की, पोटाशियम की, वो सभी पूरी हो जाएगी और आपका पौधा बहुत अच्छे से घना बढ़ेगा और इसमें बहुत अच्छे से वेरिएशन और ग्रीन लीव्स आएंगी। इसीलिए ये फर्टिलाइज़र भी आपको ज़रूर यूज़ करना है, जिसके साथ जो आपका पौधा है बहुत अच्छे से ग्रो करता रहेगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो को शेयर एंड लाइक भी ज़रूर करिएगा। और Money Plant के अलावा कोई और प्लांट पे वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसके रिगार्डिंग भी वीडियो बना दूंगा। So thank you for watching and do not forget to comment your favourite plant and please do like and share this video. Thank you.